mptet varg 2 का रिजल्ट आ चुका है। अब चयन परीक्षा की पूरी तैयारी पे स्टूडेंट्स लगे हुए हैं। स्टूडेंट्स के लगातार कॉल भी आ रहे हैं कि सर मुख्य परीक्षा जो होने वाली है, जो चयन परीक्षा होने वाली है वर्ग 2 की, उसमें विषय वाइज स्ट्रेटजी बता दीजिए, किस तरह से हमें तैयारी करनी है। तो उसकी पूरी तैयारी को लेकर के मैं और सारिका मैम यहाँ पे आपके समक्ष आए हुए हैं।
बिल्कुल।
सारिका मैम, जैसा कि रिजल्ट भी हमने देखा उस दिन की बहुत अच्छा रिजल्ट आया है।
हम्म।
हालांकि ये दुखद भी है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कोई पॉइंट वन से कोई पॉइंट टू नंबर से फेल भी हो गया है।
हाँ।
इसके बाद जो लोग मुख्य परीक्षा, परीक्षा के लिए लगातार फ़ोन कर रहे हैं कि हमें एक रणनीति बता दीजिए या teaching wallah चैनल पे हम किस तरह से इसकी तैयारी करवाएंगे, तो वो हम आपको बताने जा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल सर, आज के इस पूरे सेशन में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि भाई आप लोग एक सीढ़ी तो आप क्रॉस कर चुके हो, ठीक है, उसे पार कर चुके हो पूरी तरीके से।
जी। हम्म।
बहुत अच्छे नंबर भी आए हैं, कुछ लोग बिल्कुल आ, मतलब मार्जिन पर ही हैं कि 75, 78 नंबर पर हैं, या फिर जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं इक्यानवे बानवे नंबर पर हैं। तो आपको भी पता है कहीं ना कहीं कि 120 नंबर जो बच्चा लेकर के आया है और आप जब 78 नंबर लेकर के क्वालिफाई किए हो, इसका मतलब 120 वाले की जो तैयारी है वो बहुत अच्छी है और आपकी तैयारी कहीं ना कहीं कम है, तो आपको और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो बस इसी सब चीज़ों को देखते हुए कि आपको कितनी तैयारी करनी है, किस लेवल की करनी है, आज हम और सर आपके इस सेशन में डिस्कस करेंगे।
जी हाँ। यस सर। सारिका मैम, एक इम्पॉर्टेंट बात उभर के ये आ रही है कि 2018 वाले भी बच्चे पहले से जिन्होंने पास किया हुआ है और 2023 का भी रिजल्ट आया है, तो निश्चित रूप से Competition कितना टफ रहेगा, थोड़ा सा इसके ऊपर बात कर लेते हैं।
हाँ। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, क्योंकि 2018 के बच्चे पहले से ही क्वालिफाइड हैं, उनके पास कहीं ना कहीं टाइम ज़्यादा मिला हुआ है, और 2023, लेकिन कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि आपके पास में एक तरीके से कह सकते हैं अभी अभी आपने एग्ज़ाम दिया है तो आपकी सारी चीज़ें रिवाइज है, मतलब बिल्कुल, मतलब आपकी ताज़ी ताज़ी चीज़ें हैं, और जिनको आप थोड़ी सी मेहनत और कर लोगे तो तैयारी आपकी पूरी हो जाएगी।
यस मैम। हम्म। यस सर।
आपको बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि 2018 वाले बच्चे को ज़्यादा टाइम मिल गया है तो उसकी तैयारी, हाँ कोई बच्चा अगर लगातार लगा हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी तैयारी अच्छी होगी, लेकिन आपको ये सोच करके डीमोटिवेट नहीं होना है कि मेरी तैयारी में कुछ कमी है।
हम्म।
ये सोचो कि अब मुझे जितना भी टाइम मिला है, जो भी मिला है, इसी पे हमको अपना बेस्ट दे देना है।
और मैम अगर हम बात करें कि सब्जेक्ट वाइज, जैसे मान लीजिए हिंदी है, अंग्रेजी है, गणित है, संस्कृत है, विज्ञान है या सामाजिक विज्ञान है, तो क्या बच्चों को कोई किताब हम रिकमेंड करें या कौन सा मटेरियल पढ़ें या किस तरह का नोट्स बनाएं, क्योंकि ये पहली बार जो है वर्ग 2 का जो है ये चयन परीक्षा होने वाला, तो अभी कोई एक संशय है कि हम किस तरह से करें।
हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, हाँ बिल्कुल सर, बहुत सारे बच्चे कह रहे कौन सी किताब ले लें, कौन सी किताब से प्रैक्टिस करें, क्या करें, समझ में नहीं आ रहा है।
यस मैम। या
तो बिल्कुल सही बात है भाई सर कि नोटिफिकेशन आपके में आया नहीं है और आपको पता भी नहीं, बस आपको विषय पता है कि आपका विज्ञान विषय और इसी पर आपको तैयारी करनी है, आपका गणित विषय इसी पर आपको तैयारी करनी है, लेकिन आपको इतना पता है, ठीक है, इतनी चीज़ें आपको पता है कि विषय पता है और हमारे क्योंकि वर्ग दो लेवल का एग्ज़ाम है, इसका मतलब क्या है, आप नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो भी आपकी स्कूल में किताबें चलती थी, आप एनसीईआरटी बुक ले सकते हो, या यूपी बोर्ड वाले जो बच्चे होते हैं या एमपी बोर्ड वाले जो बच्चे होते हैं उनके स्कूलों में जो किताबें चल रही होती हैं, अगर आप वो लेवल तैयार करते हो, ठीक है, आप वेट मत करो नोटिफिकेशन का, आप वेट मत करो किसी किताब का कि कोई पब्लिकेशन कोई किताब निकालेगा, कोई पब्लिकेशन कोई प्रैक्टिस बुक निकालेगा तो हम जा कर के वो करेंगे, ठीक है।
या हम्म, हम्म, हम्म। जी करेक्ट मैम। जी हाँ। जी। जी हाँ। जी जी। हम्म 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 करेक्ट।
आपको ये सब कुछ वेट नहीं करना है, आप प्रॉपर किताबें उठाओ जो स्कूलों में चलती थी वही निकाल करके उनमें जो प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं पीछे, जो एनसीईआरटी में न्यूमेरिकल दिए रहते हैं, वही पूरे जी जान से कर लो।
हम्म।
उसके बाद जब नोटिफिकेशन आएगा उसके आधार पर आप चेंजेस कर लेना, तैयारी आपकी बहुत ही बेहतर हो जाएगी।
और निश्चित रूप से टीचिंग वाले चैनल पे भी साथियों हम लोगों ने पूरी रणनीति को लेकर के क्लासेस को प्रारंभ कर दिया है।
हाँ। हाँ।
आप सभी लोग इनरोल भी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डिफ़िकल्टी है तो टीचिंग वाले चैनल के साथ एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पे भी आप आ सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
और उस पर हम पूरा विषयवार, मतलब हर विषय को जो है एक अलग अलग टीचर, एक एक्सपर्ट जो है बहुत अच्छी तरीके से आपको पढ़ाएंगे।
हम्म।
प्रीवियस ईयर के जो आपके जो अनुभव रहे हैं टीचर्स के एमपी टेट के साथ और प्लस किताबों के साथ किस तरह से एनसीईआरटी पढ़ना है, एससीईआरटी पढ़ना है, या सारिका मैम ने भी खुद साइंस पढ़ाया, आप लोगों ने देखा भी कितना बेहतरीन तरीके से साइंस में लोगों ने परफॉर्म किया, या और भी जितने हमारे टीचर्स ने आप सभी लोगों को पढ़ाया, या आप यूट्यूब चैनल पे भी आप देख सकते हैं, चाहे वो सारिका मैम के अलावा भी और सब्जेक्ट हैं, जैसे कि आप मैथ्स देख सकते हैं, इंग्लिश को भी देख सकते हैं, हिंदी देख सकते हैं, तो आपको एक आइडिया भी लगेगा। सारिका मैम, यहाँ पे एक हम pw का थोड़ा सा एप्लीकेशन पे कैसे स्टूडेंट्स हैं उसके बारे में एक आइडिया देते हैं कि आप ऐप पे किस तरह से हमारे यहाँ पे कोर्सेज को ले सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल ये हाँ ये भी बताना चाहेंगे आप सभी लोगों को कि जैसे मैंने बताया कि आप बुक को प्रेफर कर सकते हो, कौन सी किताबें आपको प्रेफर करनी है, साथ ही साथ क्योंकि आपको कहीं ना कहीं गाइडेंस की ज़रूरत तो होती है, तो वही गाइडेंस जो है हमारी टीम लेकर के आई है आप सभी लोगों के लिए, जिसमें आपका हिंदी विषय हो गया, अंग्रेजी विषय हो गया, गणित हो गया, संस्कृत हो गया, विज्ञान ऑलरेडी आप लोग देख रहे हो, सामाजिक विज्ञान हो गया, सभी विषयों की तैयारी के लिए हमारे एप्लीकेशन पर भी आपकी क्लासेस बहुत जल्द शुरू होने जा रही है।
यस यस बिल्कुल।
बाकी आप उस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। कोर्स का इनरोलमेंट हम आपको दिखा देते हैं।
Yes ma'am,
जैसे कि आप physics wallah एप्लीकेशन अगर आप फ़ोन पर डाउनलोड कर लेते हो या फिर डायरेक्ट लैपटॉप पर खोल रहे हो तो उस पर भी लॉगिन कर लेते हो।
yes ma'am,
लॉगिन करने के बाद में आपको टीचिंग कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, टीचिंग यहाँ पर लिखा होना चाहिए।
yes
साथ ही साथ यहाँ पर सर्च का, अगर आप देखो तो ये बैचेस है ना, बैच पर ही सर्च का ऑप्शन आता है, और अगर इसी पर MPTET आप एंटर करते हो, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कोर्सेज, अभी तक तो आपको सिर्फ साइंस का दिखता था, अब आप यहाँ पर देख सकते हो एसएसटी विषय का भी देख सकते हो, जिसमें आपको ज्योत्सना मैम, सौरभ सर और ये हिस्ट्री वाले सर जो है विवेक सर आपको करवा रहे हैं।
हम्म हम्म।
इसके अलावा हिंदी विषय के लिए कल्याणी मैम आपको करवा रही हैं। साथ ही साथ मैथ्स विषय के लिए दीपक सर आपको करवा रहे हैं MPTET Varg 2 में। इसी के साथ में अगर आप इंग्लिश विषय आपका मेंस में सब्जेक्ट है तो आपको खान सर ये आपको इंग्लिश विषय करवा रहे हैं।
हम्म।
संस्कृत विषय है आपका तो ये प्रकाश सर आपको संस्कृत का पूरा डिटेल में कोर्स करवाएंगे।
करेक्ट
साथ ही साथ जो आप विज्ञान विषय के बच्चे हैं, अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो आप इस कोर्स को भी ले सकते हो विज्ञान विषय के लिए, मतलब जिसका जो मेन सब्जेक्ट है आप पर्टिकुलर कोर्स पर जाकर के इनरोल कर सकते हो और कोर्स को परचेज कर सकते हो, ले सकते हो।
करेक्ट
इससे साथ ही साथ इसमें क्या होगा, क्या खासियत होगी, जो आप तैयारी कर रहे हो वो तो आप कर ही रहे हो, इस पर चैप्टर वाइज डीपीपी मिलती है, मतलब एक चैप्टर खत्म होने के बाद में 10 क्वेश्चन का सेट एज अ टेस्ट के फॉर्म में आप दे सकते हो। साथ ही साथ जो एग्जाम डिमांड कर रहा है, ठीक है, जो जिस हिसाब से पेपर आएगा उस हिसाब से आपको इस पर मॉक टेस्ट मिलेंगे।
हम्म। बहुत बढ़िया।
साथ ही साथ हम आपको बता देते हैं इस कोर्स में आपको ई नोट्स वगैरह भी दिए जाएंगे, जैसे कि बहुत सारे टीचर जैसे साइंस के बहुत जल्द आपको मिलने ही वाले हैं कि बाइलिंगुअल मिलेंगे हिंदी और इंग्लिश में, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या-क्या चीज़ें हो सकती वो सारी मिलेंगी।
हम्म।
सर इसी के साथ में हम आपको बच्चों को ये बताना चाहेंगे कि नोटिफिकेशन अभी आया नहीं है, कोर्सेज क्योंकि सिलेबस बहुत लेंदी है तो हम लोग कोर्स लेकर के आ गए हैं, लेकिन जैसे ही नोटिफिकेशन आपका आएगा जो भी उसमें चेंजेस रहेंगे आपको तुरंत से इन कोर्सेज में चेंजेस देखने को मिलेंगे।
जी हाँ। हम्म। यस मैम। हाँ जी। हम्म। यस।
अगर आपका इन विषयों के साथ में एक जैसा जैसे नहीं कि जीके करंट अफेयर्स वगैरह आ रहा है या मैथ्स वगैरह स्टैटिक जीके वाला, वो जनरल वाला जो पार्ट होता है अगर वो आ रहा है तो वो सारी चीज़ें इसमें आपको ऐड हो जाएंगी और आपके बीच में तुरंत से आपको मिलने लगेंगी।
हाँ जी हाँ हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल। करेक्ट। हाँ जी हाँ जी।
तो तैयारी आपको अभी से करती रहनी है।
बिल्कुल, और सिलेबस में कोई बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं आएगा। जो सिलेबस आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, सिर्फ क्वेश्चन के डिफिकल्टी का लेवल बदल सकता है, उसको हम यस
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, वो थोड़ा सा सोर्स बता देंगे कहाँ किस लेवल का तक आएगा।
करेक्ट।
फिलहाल इतनी चीज़ें रहने वाली हैं।
तो साथियों इस तरह से आप हमारे साथ जुड़े रहें Teaching Wallah चैनल के साथ, और एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर लें physics wallah का, और इनरोल भी कर लें।
हम्म।
इनरोलमेंट के लिए जो है आप महापैक भी ले सकते हैं।
हाँ।
महापैक के द्वारा जो है आपको पूरे कोर्सेज एक साल दो साल तक के लिए अवेलेबल हो जाएंगे।
हम्म।
एमपी टेट के लिए वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन या कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं शिक्षक भर्ती के लिए, तो वो कोर्सेज आपको उस महापैक में भी मिलेगा।
बिल्कुल।
तो साथियों नोटिफिकेशन की उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी आएगा, मतलब ये भी उम्मीद है कि लोग कह रहे हैं सितंबर अक्टूबर तक जो है वर्ग दो के चयन परीक्षा हो सकती है, तो वह एक दो महीने मतलब निकल जाएंगे हमारे बहुत जल्दी से, अब समय बिल्कुल नहीं है।
हम्म।
तो जुड़े साथियों आप सभी लोग, और फिर इसी तरह से नई जानकारी के साथ मिलते हैं अगले सेशन में।
बिल्कुल।
जय हिंद।